नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। कैसे आप सभी लोग? मैं प्रतीक सर एक बार फिर से आपके लिए एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन लाया हूँ। जैसा आप मेरे पीछे देख रहे होंगे, आपको दिख रहा होगा यहाँ पर लिखा हुआ है कि SSC CGL 2023 TYPES OF POST, यानी कितने प्रकार की SSC CGL में पोस्ट आती हैं और अगर देखें कौन सी पोस्ट आपके लिए सबसे अच्छी होगी, आपके लिए कौन सी पोस्ट सबसे ज़्यादा बेहतर होगी, आप किस पर क्या कर सकते हैं, अपने आप की उम्मीदवारी क्या कर सकते हैं, लगा सकते हैं और कोशिश करेंगे कि मिलकर जो ये सफ़र है उसको क्या कर सकें, तय कर सकें। चलिए आज की जो ये छोटी सी एक वीडियो है स्टार्ट करते हैं। मैं प्रतीक चतुर्वेदी आप सभी का स्वागत अभिनंदन करता हूं आपके अपने एग्जाम result guru. सबसे पहले बात करते हैं सीजीएल की। देखो सीजीएल आप सभी को मालूम है, एसएससी एक क्या है भैया, कमीशन है, स्टाफ सिलेक्शन कमीशन है ना। स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की अगर बात करूं मैं, देखिए जैसे आपको मालूम है यूपीएससी एक कमीशन है, उसी प्रकार एक एसएससी क्या है, कमीशन है, जो कि क्या करता है उसके बारे में थोड़ा देखेंगे। देखिए यहाँ थोड़ा लिख दिया है, it is a commission that recruits B group D officers, ठीक है। एसएससी में अगर बात करें तो ग्रुप बी, ग्रुप सी और ग्रुप डी के बारे में क्या होती है, नौकरियां, रिक्रूटमेंट होता है, जहां से हम लोग क्या बनते हैं, एक ऑफिसर बन सकते हैं। अलग अलग एसएससी के एग्जाम होते हैं, सीजीएल होता है, सीएचएसएल होता है, एमटीएस होता है, सिलेक्शन पोस्ट का भी एग्जाम होता है, जीडी का भी एग्जाम होता है। तो अगर इसमें मैं बात करूं जीडी की, इसकी सीजीएल की बात करते हैं, अगर गौर से देखिए सीजीएल को थोड़ा सा समझेंगे। अगर SSC CGL की हम बात करें तो सीजीएल में ग्रुप बी और ग्रुप सी की जॉब हमारी निकलेगी। थोड़ा समझेंगे ग्रुप बी ग्रुप सी क्या होता है, लेवल क्या होते हैं इसमें और आपको कितनी अप्रोक्सीमेट सैलरी मिलेगी अगर आप लोग क्या करते हैं अपना को साकार कर पाते हैं। देखिए सबसे पहले हु कैन अप्लाई, तो सबसे पहले तो ये सभी को मालूम होगा कौन अप्लाई कर सकता है। डिग्री होल्डर होना चाहिए, बैचलर, बैचलर डिग्री होल्डर है ना, या उसके इक्विवेलेंट होनी चाहिए। एज लिमिट क्या है, 18 से 32 है, कहीं कहीं पर 32 सिर्फ एक या दो पोस्टों में है। जनरली ये जो हमारी एज लिमिट होती है वो कितनी होती है, 30 साल की हमारी एज लिमिट होती है। ये तो पता पड़ गया भाई कि कौन को इसके लिए अप्लाई कर सकता। अब मेन क्या था, मेन जो था कि कौन कौन सी पोस्ट है और हमारे लिए कौन सी पोस्ट अच्छी हो सकती है। अगर मैं बात करूं, देखो some job profile with age limits, यानी जॉब प्रोफाइल्स हैं और एज लिमिट के साथ है। जैसे बात करें असिस्टेंट ऑडिट ऑफिसर, किस मिनिस्ट्री के अंतर्गत होती है, Indian audit and accounts, 30 years इसके लिए आपकी क्या है एज एलिजिबिलिटी है ना, जिसको आप डबल ए ओ भी कह सकते हैं। Assistant account officer Indian audit and accounts में 30 इयर्स इसके। Assistant section officer central secretariat में सबसे बढ़िया, अभी मैं बताऊंगा जॉब के बारे में भी बताऊंगा, पहले समझ लेते हैं कितनी जॉब्स हैं और इनमें बहुत बढ़िया जॉब कौन सी हो सकती है। आप यूपीएससी का सपना देख रहे हैं, आईएएस में आपको जॉब करनी है, प्रिपरेशन भी करनी है, दिल्ली में रहना भी है, तो उसके लिए कौन सी जॉब होगी, या वर्दी वाली जॉब कौन सी होती है कि लगे भैया वर्दी पहन के स्टार लगा के घूम रहे हो, किसी को सी पोर्ट पर जाना है तो उसके लिए कौन सी।
के बारे में आपको बताएंगे इस वीडियो। अगर बात करें assistant section officer intelligence bureau में 30 साल इसकी एज है ना, 30 साल कुछ के लिए क्राइटेरिया निश्चित है कि मिनिमम एज कितनी होनी चाहिए, तो 20 से 30 साल assistant section officer railway. Income tax inspector CBT, भैया इनकम टैक्स यानी इनकम टैक्स में आप क्या बनेंगे भैया, इंस्पेक्टर बनेंगे। सीबीटी यानी central board of direct and taxes, ठीक है, तो इसके लिए भी 30 साल एज है। फिर इसके बाद जो सबसे लोगों को जल्दी जो मिलती है जॉब, एक्साइज डिपार्टमेंट की जॉब मिलती है, सेंट्रल एक्साइज की CBIC, central board of indirect tax and custom, जिसके लिए आपकी एज क्या होती है, 30 साल होती है। तो ये मेन जॉब्स हैं, अभी ये खत्म नहीं हुई है, और भी सीजीएल में जॉब्स हैं। कौन कौन सी जॉब्स हैं अभी आप देख लीजिए, फिर मैं बताऊंगा कि अगर हमको प्रेफरेंस वाइज जाना है तो कौन सी जॉब हमारे लिए बेस्ट रहेगी। अगर हम इंस्पेक्टर नारकोटिक्स ब्यूरो की बात करें तो पहले नारकोटिक्स क्या होता था, सीपीओ में होता था, अब नारकोटिक्स ब्यूरो को किस में ला दिया है, सीजीएल में ला दिया है 30 साल। अगर हम जूनियर जेएसओ की बात करें, मिनिस्ट्री ऑफ स्टैटिस्टिक, जिसके लिए आपकी जेब 30 साल और हमारी 32 साल भी होती है, ठीक है। अगर हम बात करें सब इंस्पेक्टर नारकोटिक्स, इसी में है 18 से 27 साल। ऑडिटर वाली जॉब चालू हो गई, कैग में आ जाइए या अकाउंटेंट ऑफिस में आ जाइए, ये दोनों के लिए 19 से 27 साल की उम्र। यूडीसी की बात करें यानी अपर डिविजनल क्लर्क, तो इसके लिए बात करें तो 18 से 27 साल एज रहेगी, ठीक है। इसी के बाद अगर हम टैक्स असिस्टेंट की बात करें तो टैक्स असिस्टेंट दो डिपार्टमेंट में है, सीबीडीटी और सीबीआईसी दोनों में 18 से 27 साल। पोस्टल जो कि न्यू आप लोग कह सकते हैं, पहले एसएससी में ये जॉब नहीं आती थी, इसके लिए अलग से पीए का एग्जाम होता था पोस्टल असिस्टेंट और सॉर्टिंग असिस्टेंट का, जो कि अब सीजीएल में ही होता है। उसके बाद सीनियर एडमिनिस्ट्रेटिव ये आती है मिलिट्री ऑफ इंटेलिजेंस में, तो इसके लिए 18 से 27 साल आपकी एज होती है, ठीक है। ये जनरल पोस्ट है, इसके अलावा बहुत सारी पोस्ट होती है, मेन जो पोस्ट होती है वो ये वाली पोस्ट होती है। अब बात करते हैं कि इन पोस्ट पर अगर आपको जाना है तो सबसे पहले देखिए, अगर आपको जो सबसे ज्यादा पोस्ट मिलती है, सबसे ज्यादा अगर कोई यूनिफॉर्म लवर है, कौन है यूनिफॉर्म लवर है भाई, यूनिफॉर्म पहनना है उसको, और ये उसको कंधे पर 3 स्टार लगाने हैं, 3 स्टार लगाने हैं अगर कंधे पर यूनिफॉर्म पहननी है तो आपके लिए इसमें जो सीबीआईसी डिपार्टमेंट है, central board of indirect test tax and custom, यानी ये आपको किसमें, एक तो जीएसटी में जॉब दे सकता है, प्रिवेंटिव आपको क्या दे सकता है, जॉब दे सकता है, ठीक है। इन दोनों में ही आपको क्या मिलेगी, यूनिफॉर्म मिलेगी। यहां पर आपकी ब्राउन होगी और यहां पर आपकी व्हाइट यूनिफॉर्म होगी। तो जो लोग वर्दी पहनने का सपना देखते हैं उन सभी के लिए सबसे ज्यादा मिलने वाली जो जॉब है, आपने देखा होगा सीजीएल में हर कोई सेलेक्टेड एक्साइज इंस्पेक्टर होता है, है ना। अब मैं अपने बारे में भी क्या बताऊं, ठीक है। तो यहां पर ये सभी लोग समझिए कि ये जनरल मिलने वाली जॉब है, ठीक है। तो आपको इंस्पेक्टर में सबसे ज्यादा मिलने वाली जॉब कौन सी होती है, इसके बाद किसी को रेड वगैरह का काम करना है, इनके दो काम होते हैं, जीएसटी के दो काम होते हैं, एक तो हमारा डेस्क होता है, डेस्क जॉब होती है, और एक हमारी कैसी होती है, फील्ड जॉब होती है, ठीक है, दोनों हमारी जॉब होती है, रोटेशन होता रहता है। सेम इसमें किसमें होता है, प्रिवेंटिव में होता है। अगर हम बात करें तो एग्जामिनर, एग्जामिनर को भी ले लीजिए, बट ये यूनिफॉर्म नहीं होती इसमें, है ना, यूनिफॉर्म नहीं, ठीक है। तो ये आपकी तीन पोस्ट होंगी जो सीबीआईसी में यूनिफॉर्म लवर है। अब लेकिन इसमें ध्यान रखना, ये जो पोस्ट है ये हमारी कहाँ होती है, पोर्ट्स पर होती है। कहाँ होती है हमारी ये, पोर्ट्स पर होगी, जहाँ पर भी पोर्ट्स होंगे, सी पोर्ट्स होंगे, वहाँ पर हमारी क्या होगी, जॉब लगेगी। अब मान लो किसी को थोड़ा सा थोड़ा सा अगर और देखना है तो इनकम टैक्स इंस्पेक्टर की बात करें, इनकम टैक्स की अगर बात करें तो इनकम टैक्स में दो तरीके की जॉब मिलेंगी आपको। एक तो आप इंस्पेक्टर बन सकते हैं, भैया इंस्पेक्टर बनोगे, रेड वेड मारो इनकम टैक्स में, लोगों के पास कितना पैसा है। दूसरा इसमें क्या होता है, टीए होता है, टैक्स असिस्टेंट होता है। टैक्स असिस्टेंट क्या करेगा भैया, ये ऑफिस में काम करेगा, है ना, इंस्पेक्टरों के नीचे आएगा। तो सीजीएल में अगर आपकी पोस्ट अच्छी है तो आपको इनकम टैक्स में इंस्पेक्टर बन सकते हैं, और अगर पोस्ट लोअर है, नीचे है, बस सिलेक्शन हो जाए कैसे भी, तो उसके लिए आपकी कौन सी पोस्ट होती है, टैक्स असिस्टेंट की पोस्ट होती है। और ये कौन सा डिपार्टमेंट के अंतर्गत आता है, ये आता है आपका सीबीडीटी के अंदर, ठीक है। अगर ये तो हो गई आपकी इनकम टैक्स की बात। अब किसी को लगता है कि नहीं भाई सीबीआईसी में भी ठीक है, अच्छा ऑफिस मिल जाएगा, फील्ड मिल जाएगा, कोई अपनी लाइफ में चाहता है एडवेंचर करना और वो चाहता है कि मैंने जो मूवीज में देखा है कि लो जो लोग काम करते तो उसके लिए कौन कौन से डिपार्टमेंट है। अगर उन डिपार्टमेंट की बात करें तो उनके लिए अगर मैं बात करूं तो एक डिपार्टमेंट है आपका सीबीआई, दूसरा डिपार्टमेंट है आपका कौन सा, नारकोटिक्स, ठीक है, नारकोटिक्स भी एक डिपार्टमेंट है, और तीसरा डिपार्टमेंट है हमारा आईबी। यानी ये तीनों जो डिपार्टमेंट है बड़े एडवेंचर्स होते हैं। कैसे एडवेंचर, इसकी एडवांटेज भी बहुत है कि भैया आपको क्या करना है, जितनी आप मूवी देखते होगे पैडलर्स पकड़ रहे हैं तो ये कौन लोग पकड़ते हैं, ड्रग पैडलर्स वगैरह, नारकोटिक्स वाले। सीबीआई वाले तो आपको मालूम है हर जगह सीबीआई पहुँच रही है, हर जगह सीबीआई पहुँचती है और सीबीआई क्या करती है, हर किसी को अरेस्ट करने की ताकत रखती है। उसकी खैर अपनी बहुत सारी कोर्ट्स वगैरह है। आईबी इंटेलिजेंस ब्यूरो देश को जो इनपुट प्रोवाइड करती है, इनपुट में तो इसमें भी सब इंस्पेक्टर की जॉब आपकी इनपुट वाली होती है, ठीक है, डेस्क की जॉब होती है, फील्ड की भी जॉब होती है। तो ये हमारी आईबी से रिलेटेड, नारकोटिक्स और सीबीआई से रिलेटेड जॉब होती है। तो अगर हम बात करें और किसी को मान लो, अब बात करें किसी को दिल्ली में रहना है, किसी को दिल्ली में रहना है तो उसके लिए डिपार्टमेंट है सीएसएस, है ना, सेंट्रल सेक्रेटरीट्स। तो यहाँ पर जो आपको जॉब मिलेगी, जैसा कि मैंने आपसे कहा था, असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर, यानी आप एएसओ इसमें बन सकते हैं। दिल्ली में आपकी पोस्टिंग होगी, कहाँ होगी, दिल्ली में पोस्टिंग होगी। साथ के साथ भैया क्या करो, अपनी प्रिपरेशन करते रहो। मान लो किसी को अपनी प्रिपरेशन आगे करनी है तो उसके लिए भैया सबसे बढ़िया एएसओ वाली जॉब सीएसएस के अंतर्गत, ठीक है। गर्ल्स के लिए सबसे बढ़िया जॉब डेस्क जॉब, सचिवालय में बैठो आराम से एएसओ बनो, ठीक है। और अगर कोई ऐसा नहीं है कि इनके अलावा डबल एओ जो जॉब है वो भैया और भी बहुत बढ़िया होती है, ऐसा असिस्टेंट ऑडिट ऑफिसर की बात करें, अकाउंट ऑफिसर की बात करें, और अगर सीजीएल में किसी को सिर्फ जॉब ही लेनी है, मार्क्स कम आए तो उसको जनरली जो जॉब्स मिलती हैं वो कौन कौन सी जॉब्स मिलती हैं, उसको या तो यूडीसी मिलेगा, है ना, या तो उसको ऑडिटर डिपार्टमेंट मिलेगा, ऑडिट हो सकता है, ऑडिटर बन सकता है, या फिर टीए। ये वो जॉब्स होती हैं जब आपकी अगर रैंक कम आए तो आपको जनरली ये जॉब्स मिलती हैं। यानी ये हमारी रैंकर्स वाली जॉब है, चाहे सीएसएस हो, इनकम टैक्स इंस्पेक्टर हो, सेंट्रल एक्साइज इंस्पेक्टर हो, प्रिवेंटिव हो, इंटेलिजेंस ब्यूरो हो, नारकोटिक्स हो, सीबीआई हो। लेकिन ये वो जॉब है जब रैंक कम आने पर मिलती है। लेकिन जब ये रैंक कम आए, घबराना नहीं है, तैयारियों के साथ आगे बढ़ते रहना है और अगली साल अगर एज है और प्रिपरेशन करते रहिए और आपको क्या मिलेगा, बढ़िया आपका सिलेक्शन हो जाएगा। ठीक है, जैसे जैसे जॉब है वैसे वैसे सैलरी है। अगर आप देखें बयालीस सौ का भी है, छियालीस सौ का भी है, बट सारी जॉब क्या होती है, नॉन गैजेट होती है। गैजेट का मतलब होता है कि आप गैजेट ऑफिसर हैं, देखे होंगे बचपन में साइन कराते थे, तो वो आप इसमें क्या होता है, प्रमोशन के बाद आपको ये जॉब्स मिल सकती है। अगर हम बात करें, अब मैं आपकी कैसे मदद कर सकता हूं भाई, सीजीएल का फाउंडेशन बैच चल रहा है। क्या चल रहा है, SSC CGL का क्या चल रहा है, फाउंडेशन बैच चल रहा है 2023 को टारगेट करते हुए, जिसमें क्लास चलती है सात बजे से। सात बजे आपकी क्लास होती है, सेवन ए एम पर जीएस की क्लास होती है। किसकी भाई, जीएस और जीके की क्लास होती है साढ़े आठ तक। फिर साढ़े आठ बजे आपकी क्लास होती है किसकी भैया, मैथ्स की क्लास होती है। किसकी होती है, मैथ्स की क्लास होती है। फिर अगर हम बात करें दस ए एम की, दस ए एम की जो क्लास होती है भाई वो रीजनिंग की क्लास होती है। किसकी, रीजनिंग की। और पूरा फाउंडेशन बैच है। और ग्यारह बजे से आपकी क्या किसकी होती है, इंग्लिश की होती है। कहाँ होती है, जिस चैनल पर आप ये वीडियो देख रहे हो, गवर्नमेंट एग्जाम result guru. ये आपका सारा क्या रहता है, ये आपका बैच रह सकता है, फ्री ऑफ कॉस्ट पूरा फाउंडेशन है, प्री अप टू मेंस है। क्या है, प्री टू मेंस है, आपको मालूम है पैटर्न चेंज है। पैटर्न की अगर बात करें तो थोड़ा सा पैटर्न को मैं समझाता हूं, इसका स्क्रीनशॉट आप लोग ले सकते हैं। पैटर्न की बात करूं मैं, अगर रिलैक्सेशन की बात करूं तो भैया एज रिलैक्सेशन पाँच साल का है, तीन साल का है, अपनी अपनी कैटेगरी में है। एक्स सर्विसमैन को थ्री इयर्स का होता है, ये ध्यान रखिएगा, ये एज रिलैक्सेशन होता है। ठीक है, क्या होता है बेटा, एज रिलैक्सेशन। अगर हम बात करें स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन, आपको मालूम है टू टीयर्स में हो गया, पहले फोर टीयर्स होते थे, टीयर थ्री भी होता था, फोर में मेडिकल वगैरह होता था। अब मेन दो टीयर हो गए, computer based examination, computer based examination and other paper also. Other paper का मतलब जेएसओ का अलग पेपर होगा, डबल ई का अलग पेपर होगा, और कहीं पर भी एप्लीकेबल है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन तो वो भी हो। ठीक है, निगेटिव मार्किंग होगी 25% की प्री में और वहां पर होगी 33.3%। ठीक है, ये आपका मेन syllabus रहेगा जो आपको SSC CGL के बारे में आपको इंफॉर्मेशन देगा।
तो आप सभी लोग बेटा सीजीएल की तैयारी में लग जाओ। सीजीएल 2023 को क्या कर लो, सीजीएल 2023 को क्या कर लो, टारगेट कर लो। और आप ये यकीन मान लो कि इससे अच्छी जॉब आपको सिर्फ और सिर्फ कहाँ मिल सकती है, यूपीएससी मिल सकती है। तो अगर हम बात करें पैटर्न समझें तो पहले स्टेट एग्जाम है, स्टेट एग्जाम के बाद स्टेट एग्जाम में भी ग्रुप बी ग्रुप सी, उसके बाद हमारा एसएससी आता है और उसके बाद हमारा क्या आता है, यूपीएससी आता है। यानी ये हमारा क्या रहता है, स्टेप बाय स्टेप चढ़ने की सीढ़ी है। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको बहुत अच्छी लगी होगी, नहीं लगे तो बता दीजिएगा, बट वीडियो अगर पूरी देखी है तो काम की ज़रूर रही होगी। सभी लोग सीजीएल की तैयारी करिए, अच्छे से अपनी पढ़ाई को ध्यान में रखते हुए पढ़िए और आपसे अगली क्लास में मिलेंगे सुबह साढ़े आठ बजे। तब तक अपना ध्यान रखें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें, स्टे ब्लेस्ड। जय हिंद, जय भारत।